हलो एंड वेलकम बैक टू स्टनर्ट स्टोरी, आज हम देखेंगे कैफे टेरस का एपिसोड टू, हम शुरुवात में सभी लड़कियां को अपना इंट्रोडक्शन देते हुए देखते हैं, परपल बोलती है, मैं हाई स्कूल के सेकंड इयर में पढ़ती हूँ, और मैं मैं कुकिंग नहीं कर सकती, इससे मेरे नाखून खराब हो जाएंगे, परपल बोलती है, मैं चीजों को बरबाद कर सकती हूँ, लेकिन मुझसे लॉंड्री नहीं होगी, सब लोग कुछ ना कुछ बहाना बनाने लगते हैं, ये सब सुनकर हया तो गुस्सा हो जाता है, और सब सुनकर है, हया तो बोलता है, क्या तुम्हें नहीं लगता कि मेरे ग्रेंड मा तुम लोगों के वजह से बहुत ही जल्दी मर गई, ये सुनने के बाद तो वो पांचों लड़कियां बोलना बंद कर देती हैं, और सब काम के लिए भी मान जाते हैं, ग्रीन बोलती है, मै परेंच को घर क्लीन करते हुए, जो उसको बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है, दूसरी तरफ परपल जो बाथरूम को क्लीन करने के बजाए खेल रही होती है, जिसकी वजह से हयातो उसके उपर गुसा करने लगता है, और उसे पकड़ने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन परपल हयातो को इधर से उधर दोड़ा रही होती है, अब इधर हम पिंक को देखते हैं, जो स्टेर्स को क्लीन कर रही होती है, और साथ में कम्प्लेन भी कर रही होती है, कि मुझे स्टेर्स क्लीन करना बिलकुल भी पसंद नहीं है, तब ही वहाँ पर हयातो आ जाता है, और बोलता है, कम्प्लेन करने के बजाए, तुम अपना काम अच्छे से क्यों नहीं करती हो, जिस पर पिंक गुस्से से कहती है, तुम यहां क्या कर रहे हो, हयातो बोलता है, मैं लॉंड्री का काम कर रहा हूँ, ये बोलने के साथ उसकी नजर पिंक के हैवन के द पर तभी कहानी में ट्विस्ट आ जाता है, पिंक गिरते हुए हयातों के फेस पर एक किक मार देती है, जिससे हयातों वहीं पर बेहोश हो जाता है। उस कपड़े को देखने के बाद पिंक एकदम शर्मा जाती है और फिर चिलाने लगती है, जिससे सुनकर और लड़कियां वहाँ आ जाती है। हयातों बोलता है, तुम लोगों को इतना ज्यादा शर्म क्यों आ रहा है, एक अंडर्वियर ही तो है, अब पांचों लड़कियां उसको एक डरवाना लुक देती है, जो देखकर हयातों घबरा जाता है और डर के मारे उनसे माफी मांगता है। फिर बोलता है, मैं फ्यूचर में ऐसी गलती कभी नहीं करूंगा। क्योंकि इस कॉफी मशीन से बहुत ही अच्छी कॉफी बनती है, अब प्रेजन्ट में वहाँ पर ग्रीन आ जाती है और वो हायतों को बोलती है कि डिनर रेडी हो गया है, इसलिए जल्दी चलो और हमारे साथ खाना खालो। इस पर है हया तो बोलता है, तुम लोग मेरे बिना खालो, मैं बाद में खालूंगा। ग्रीन बोलती है कि हम लोग एक ही साथ खाएंगे। क्योंकि हम सब फैमली है और तुम्हारे ग्रेंड मा ने भी हम लोगों को बोला था कि हम लोग तुम्हारे साथ खाना खाएं। अब हम डिनर का सीन देखते हैं, जहां सब लोग जब एक साथ डिनर कर रहे होते हैं, तभी परपल बाहर उन लोगों को चेरी ब्लॉसम दिखाती है, जो देखकर वो सभी लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, और फिर वो सभी एक साथ बहुत ही अच्छी तरीके से इसके बाद हम हयातो को देखते हैं, जो बात लेते हुए रिलैक्स हो रहा था, तभी पिंक बाथरूम में आ जाती है और वो पूरी तरीके से नेग्ड होती है, जिसको हयातो साफ साफ देख लेता है, पिंक उसे बाथरूम में देखकर बहुत ही ज्यादा शर्मा जाती है और वो चिलाना शुरू कर देती है। पिंक की चीख सुनकर वहाँ पर परपल आ जाती है, जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में होती है। हयातो कहता है, मुझे यहां औरेंग ने बात लेने के लिए बोला था, लेकिन पिछली बार की तरह ही परपल उसे पीट देती है। अब अगले सीन में हयातो और पांचों ललत डेडिकियां कैफे में होते हैं और हयातो उन लोगों को बोलता है। कैफे खोलने से पहले हम सभी लोगों को एक बार प्रैक्टिस कर लेना चाहिए, इसलिए मैंने सोचा है कि मैं तुम लोगों को कॉफी बना कर पिलाऊंगा। ये सुनकर वो पांचों लड़कियां हयातो को हलके में लेने लगती है और उसका मजाक उड़ाने लगती है। लेकिन हयातो मन में बोल रहा होता है, मैं बचपन से दादी को कॉफी बनाते हुए देख रहा हूँ और मुझसे अच्छा कॉफी नहीं बनेगा, ये तो बिलकुल भी नहीं हो सकता है। इसके बाद हयातो कॉफी बनाता है और बहुत ही ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस होता है। जब सब लोग कॉफी को टेस्ट करते हैं, तो उसका स्वाद काफी ज्यादा बुरा होता है, जिसके वजह से हयातो का पोपट हो जाता है, हयातो गुसे में बोलता है, तुम लोग बस मेरी कॉफी की तारीफ नहीं करना चाहते, क्योंकि मैं बहुत ही ज्यादा अच्छा कॉ प्राउन उसके पास आती है और उसके पास जाकर कुछ पैसे रखकर बोलती है, मैं कौफी बनाने जा रही हूँ. इसके बाद हयातो कहता है, जब तुमने सुबह मना किया था, तो मुझे बहुत बुरा लगा था, तो क्यो ना तुम मुझे कौफी बना कर पिलाओ. अब थोड़ी देर बाद ब्राउन कॉफी बनाकर हयातो को भी एक देती है उस कॉफी को पीने के बाद हयातो काफी ज्यादा शौक होता है क्योंकि उसको अपनी ग्रेंड मा की बनाए हुई कॉफी की याद आ जाती है हयातो फिर ब्राउन के पास जाता है और बोलता है तुम्हें कॉफी बनाना ग्रैंड माने सिखाया है न? इसके बाद ब्राउन कहती है हाँ तो क्या? हयातो बोलता है मुझे भी कॉफी बनाना सीखा दो क्योंकि मैंने अपने ग्रैंड मान से कभी भी कॉफी बनाना नहीं सीख ये सुनने के बाद Brown हयातो को देखे जा रही थी. फिर हयातो अच्छे से request करता है, कि Please मुझे सीखा दो. हयातो को ऐसा बोलता देखकर Brown कहती है, तुम बड़े क्यूट हो हयातो. क्यूट शब्द सुनते ही हयातो शर्म के मारे वहां से जाने लगता है. ब्राउन उसका हाथ पकड़ कर कहती है चलो मैं तुम्हें सीखाती हूँ अब अगले सिन में हयातो फिर से बात ले रहा था और इस बार वहाँ पर परपल आ जाती है वो भी बिल्कुल नेक्स्ट होती है पिंग की तरह अब हम सबको तो पता ही है कि हयातो के लगने वाले है अब सुबह के समय हम हयातो और और औरेंज को साथ में देखते हैं औरेंज कहती है मुझे क्यों तुम्हारे साथ कोट सी जाना पीच रहा है जिस पर हयातो बोलता है तुम थोड़ा कंपलेंट करना बंद करोगी हमें अपने बिजनिस पार्टनर को बताना होगा कि हम लोग कैफे को रियोपन कर रहे हैं औरेंज कहती है मुझे तो लग रहा है कि हम लोग एक डेट पर जा रहे हैं हया तो इस पर कहता है ऐसा कुछ नहीं है अब हया तो सब लड़कियों का डिफेक्ट बताने लगता है कि उन लोगों में उतना कम्यूनिकेशन स्किल नहीं है और ऐसा नहीं है कि मैं तुमसे कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अब दोनों एक आदमी के पास जाते हैं और अपने कैफे के बारे के बताते हैं और उन्हें अपने कैफे के बारे में बताते हैं हर जगे औरेंज ही चीजों को सम्हाल रही थी और नल्ला हयातों तो हर जगे सिट्यूशन खराब कर रहा था अब ऐसे ही शाम हो जाता है इसके बाद हम दोनों को देखते हैं जो कि एक श्राइन में जाते हैं औरेंज एक पर्ची निकालती है और उसे देखकर बहुत खुश होती है फिर औरेंज श्राइन में प्रे करने लगती है और हयातों को बताती है कि मैं इस श्राइन में इसलिए आई हूँ क्योंकि एक बार ग्रेंड मा ने मुझे बताया था कि अगर हम कुछ चीज शुरू करना चाहते हैं तो उससे पहले हमेशा गौड को बताना चाहिए ये सुनकर हयातों कहता है तुम भी इन सब चीज़ों को मानती हो अब औरेंज को इस पर गुस्सा आ जाता है और वो हयातों को बोलती है तुम इसे कोर्ट से विसिट कहते हो एक बिजनिस खड़ा करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है हमें उन्हें रिस्पेक्ट दिखाना चाहिए जो लोग भी हमारी मदद करते है जब तुम उन सभी से फेवर मांगने के लिए गए थे तब तुमने अपना सर एक बार भी नीचे नहीं जुकाया अब मैं तुमसे काफी ज्यादा डिसापॉइंट हूँ ये सब बाते सुनने के बाद हयातों को अपना गलती रियलाइज होता है हयातों फिर औरेंज से बोलता है मुझे माफ कर देना अब से मैं और भी ज्यादा केरफुल रहूँगा इसके बाद हयातों वहां से जाने लगता है जो देखकर औरेंज कहती है कि तुम कहां पर जा रहे हो जिस पर हयातों बोलता है कि मैं उनसे भी लोगों से फिर से बात करने के लिए जा रहा हूँ और इस बारे मैं अच्छे मैनर्स के साथ हेल्प मांगूंगा ये सब सुनने के बाद औरेंज बहुत ज्यादा बलश करने लगती है दूसरी तरफ हयातों वहीं सीरियों के एकदम नीचे चला आता है तब ही सीरियों के उपर से औरेंज अपना हैवन हयातों को दिखाती है और बोलती है तुमने अच्छी तरीके से माफी मांगा इसलिए ये रहा तुम्हारा reward ये देखने के बाद तो हयातों काफी ज्यादा शर्मा जाता है और इसी कारण सीरियों से नीचे गिर जाता है अब इधर हम औरेंजे को देखते हैं जो अपनी परची देखकर बहुत खुश थी उस परची में लिखा था कि तुम जिसका वेट कर रही थी वो वेट खत्म हुआ सिंपल शब्दों में कहे तो परची में औरेंज के future boyfriend या husband के बारे में लिखा है जो हयातों भी हो सकता है इसलिए तो heaven दिखा दिया इसने तो दोस्तों ये episode यहीं पर खत्म होता है अब मिलते है किसी नए वीडियो के साथ अगर अभी तक हमारे channel stunt story को subscribe नहीं किया है तो कर दो यार ताकि मुझे जल्दी जल्दी वीडियो बनाने के लिए motivation मिल जाए